साथियों स्वागत है आप सभी का एक और नई क्लास में। PVR study एप्लीकेशन की स्पेशल क्लास आप देख रहे हैं। टॉपिक है आपका cube. आपको मालूम है कि आपके टोटल चार टॉपिक अभी बचे हैं, है ना? अगर हम मोटा मोटा विस्तार से बताएं तो पांच टॉपिक बचे हैं, जिसमें cube, क्यूबाइड है और स्फेयर है, शंकु है, गोला है जिसे बोलते हैं वही सब हिंदी में। और ये कुल मिला के देखें तो यही पांच टॉपिक बचे हैं, अगर इनको दो बांध लें तो ठीक है। इनको पढ़ने के बाद आपका बेसिक हमारी तरफ से पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपने नोट्स बना लिया होगा, और नोट्स अगर बना लिया है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं बनाया है तो लापरवाही ना करिए और नोट्स बनाइए, ईमानदारी के साथ पढ़िए, ठीक है। अगर आप इसे कहीं यूट्यूब वगैरह में डेमो देख रहे हैं या वैसे पब्लिक है तो फिर आपको तो मेरी बात का कोई वैल्यू है नहीं, लेकिन आपने अगर एप्लीकेशन में ज्वाइन किया है तो आप सिस्टम से पढ़ रहे हैं और आप सब कुछ सीख चुके हैं अब तक, है ना। यही एडवांस maths आप इसे कह सकते हो, इसका थोड़ा सा बचा है कॉन्सेप्ट। क्या होता है cube? Cube जिसे आप घन के नाम से भी जानते हो। अगर मैं इसे प्रैक्टिकली दिखाऊं तो आपके घर में भी बहुत कुछ ऐसे मिलेंगे। तो प्रैक्टिकली ये मेरे हाथ में cube है। क्या है ये? Cube. देख रहे हो ये क्या है? Cube है। ये एक घन के आकार का है, कैमरे का बॉक्स। आप देखोगे जितना ही लंबा है उतना ही ये चौड़ा भी है, जितना ही ऊंचा है उतना ही इसके सारे भाग एक जैसे हैं। ये क्या है? Cube का एग्जाम्पल है। ऐसे आपके घर में बहुत सारे सामान होंगे cube के एग्जाम्पल में। तो ये समझना है कि ये क्या चीज है maths में। यहाँ पर देखो डेफिनेशन लिखी गई है भले इंग्लिश में, बट मैं आपको समझाऊंगा हिंदी में क्योंकि इंग्लिश हमको खुद नहीं आती है, ठीक है। तो इसको लेकर के बेफिक्र रहना एकदम। कह रहा cube is a three D solid shape with six square faces and all the side of cube are same length. मतलब ये जो वर्ग होता है ना स्क्वायर, स्क्वायर का ये विकसित रूप है। मतलब आप समझ रहे हो, स्क्वायर को ही ना ठोंक बजा के एक नया आकार बना दिया है और कई स्क्वायर इसमें मिल गए हैं, चार पांच ठू। देखो अगर ऐसे देखो तो ये एक स्क्वायर हो गया, इधर से एक स्क्वायर हो गया, इधर से हो गया, इधर से हो गया, है ना। लग रहा है नहीं आपको? इसमें जो मेन मेन चीजें समझना है मैं उनके बारे में बात करता हूं, ठीक है। यहाँ पे ध्यान देना। आगे क्या कहता है, आगे कह रहा है कि ये जो है सेम लेंथ और सेम ब्रेड्थ के साथ आता है, मतलब लंबाई चौड़ाई समान होती है इसकी। और एक चीज इसमें और कह रहा है कि सिक्स स्क्वायर फेस, फेस क्या होता है, छह फेस कहाँ है दिखाऊं? छह फेस का मतलब आप समझो, पहले इसमें चीज समझना है, फेस, वर्टेक्स और एजेज, ठीक है। वो चीज मैं आपको डिस्क्राइब करके बता रहा हूं। जैसे देखिए अभी आगे के पेज पे आप देखेंगे तो आपको मिलेगा, आ, ये देखो, आ, ये काम की चीज है, बट पहले ज्यादा काम की चीज मत देखो आप, पहले ना आप कम काम की चीज देखो, बताता हूं आपको। देखो इधर साइड में आओ समझते हैं। चलो इसमें क्या वर्ड है, ये एक है फेस।
एक ये हेक्साड्रॉन मतलब जिसमें छह फेस होते हैं, ठीक है, षष्ठभुज भी बोलते हैं इसको। और एट वर्टिक्स, ये वर्टिक्स, और इसमें कहीं होगा एक चीज और, वर्ट एजेज, ये है एजेज एंड ट्वेल्व एजेज। ये चीज मैं आपको दिखाता हूँ ये है कहाँ इसमें, ठीक है। जो मैंने डिब्बा लिया था उस डिब्बे में कहाँ है ये, इसकी पहचान होती है। अगर एक घन है, एक cube है, तो उसमें छह फेस, सिक्स स्क्वायर फेस होंगे और एट वर्टिक्स होंगे और ट्वेल्व एजेज होंगे। लेकिन ये रहते कहाँ हैं, इनको खोजते कैसे हैं? क्योंकि आपने कोर्स ज्वाइन किया है, आप सीरियस हैं पढ़ाई को लेकर के, तभी मैं पढ़ा रहा हूँ, वरना यूट्यूब पर इतना ज्यादा डिस्क्राइब नहीं होता है क्योंकि कोई पढ़ना चाहता ही नहीं है, है ना। तो आप पढ़ना चाहते हो इसलिए हम आपको पढ़ाना चाहते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं कि ये कहाँ है, क्या सिक्स स्क्वायर फेस। तो सिक्स स्क्वायर फेस में इसका एक चेहरा ये है भैया भैया बाबू, दूसरा चेहरा इसका ये है, हाँ, तीसरा चेहरा अगर बात करें तो ये है। समझते चलना वरना कहीं मिस्टेक ना हो जाए भैया। और अगला चौथा चेहरा ये है, ठीक है। और एक चेहरा नीचे साइड में होगा, ये पांचवा। अभी समझना छूट कहां से रहा है। देखो एक चेहरा ऊपर हो गया, एक नीचे हो गया। अभी एक इसमें और भी है, मैं आपको वो भी दिखा रहा हूं, लेकिन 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 देखो एक इधर साइड में होगा, एक इधर में होगा, एक उधर साइड में होगा, एक इधर में होगा। इसमें एक चेहरा और भी है। अगर आप कम समझ पा रहे हो तो एक मिनट में आपको डिब्बे में दिखा देता हूं। देखो उसमें फिगर में थोड़ा कम क्लियर आ रहा है, मैं छह भी दिखाऊंगा आपको। इसमें देखो छह फेस का मतलब यही है। जैसे देखो एक फेस ये हो गया आपके सामने का, एक इधर है, दो हो गया है ना, एक इसके अपोजिट है, तीन हो गया, और एक इधर हो गया चार, एक पांच, एक छह। कंफ्यूजन में हो गया, कंफ्यूजन में ना रहो। देखो एक बार फिर से गिन लो भाई साहब, एक ये हो गया, एक इसके जस्ट नीचे वाला, दो हो गया, हो गया, एक ऊपर एक नीचे। फेस मतलब जिधर से आप इसको देख सकते हो, जैसे इधर देख रहे हो ये एक फेस है, इधर कर दिया ये इसका फेस है, है ना, फेस वाला साइड। तो इसका ऊपर एक फेस, नीचे एक फेस, दो हो गया, एक फेस इधर, एक फेस इसके जस्ट अपोजिट इधर, चार हो गया, ऊपर नीचे हो गया और इधर इधर हो गया। अब आपके सामने का एक, एक इधर पीछे वाला, छह हो गया ना। वैसे इसी चीज को समझना है आपको, छह फेस कहाँ है उसमें फिगर में, ठीक है। लेकिन फिगर में उतना अच्छा से क्लियरली आपको दिखा पाना कि छह फेस कहाँ है, थोड़ा सा आप नहीं समझ पाओगे चित्र में, लेकिन रियलिटी में आप समझ गए ना। हाँ, एक ऐसे डिब्बा ले लो, उसमें देखो छह साइड होते हैं, छह साइड। अगर इनको आप गत्ता फाड़ो ऐसे वर्ग बना बना के तो छह गत्ते मिलेंगे आपको, है ना। तो एक ऊपर वाला हो गया, ठीक है, एक नीचे वाला मैंने कर लिया, ठीक है, एक इधर वाला कर लिया, ठीक है, और एक इधर वाला कर लिया, ठीक है। बट एक इसी में और भी है, वो चीज तुम्हें नहीं समझ में आ रहा होगा, एक नीचे चला गया, एक इधर चला गया, बट एक इधर सामने वाला भी है, एक तो नीचे वाला मैंने लिखा था, ठीक है। तो वो कहाँ होगा, वो भी इसी में होगा, इसी में, इसी में होगा, आप उसको नहीं समझ पाएंगे, वो अदृश्य है। टू डी फिगर तो नहीं है, थ्री डी है, बट ये थोड़ा सा आपको कम समझ में आ रहा है ना। लेकिन उस डिब्बे से आप समझ गए छह फेस ना, अब डाउट नहीं करना, नहीं समझ में आया वीडियो को पीछे करके एक बार फिर से देखना।
ये पहला आपका यक्ष प्रश्न हो गया कि इसके छह फेस कहाँ है, ठीक है। अगला है इसमें एट वर्टिक्स है। एट वर्टिक्स, वर्टिक्स मतलब होता है शीर्ष या किनारा, फेस मतलब चेहरा, फलक बोलते हैं उसे हिंदी में, ठीक है। क्या बोलते हैं? फलक। समझना, समझना मैं क्या बोल रहा हूं। देखो ये फेसेज का मतलब इसको हिंदी में फलक बोलते हैं, ठीक है। फलक क्या बोलते हैं? फलक। और वर्टिक्स मतलब क्या होता भैया बाबू? वर्टिक्स मतलब होता है शीर्ष। ये आठ शीर्ष कहाँ है, इनको आओ मैं खोज के दिखाता हूं आपको। आठ शीर्ष समझना कहाँ है। देखो यही तो पढ़ने वाली चीज है ना गुरु। ये जो किनारे वाली लाइन है ना, ये सीधी सीधी, यही क्या है? वर्टिक्स है। कितनी है? आठ। आओ गिनते हैं, एक, एक इधर देखो दो, अभी डिब्बे में रियल में भी दिखाऊंगा, ये तो किताबी भाषा है, अभी ओरिजिनल दिखाऊंगा, सामने डिब्बा है, ठीक है। दो, इसके इधर ये हो जाएगा आपका तीन, हाँ, इसके इधर ये हो गया चार, और एक बीच वाला ये हो गया पांच, ये हो गया आपका छह, ये हो गया सात, ये बारह है क्या यार? अच्छा वर्टिक्स वो चीज नहीं, ये एजेज है, ये ट्वेल्व एजेज है। एक मिनट रुको रुको भाई, गिनने दो गिनने दो, अभी मुझे थोड़ा डाउटफुल हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं। चलो कितना हो गया? सात हो गया, कोई प्रॉब्लम नहीं। आठ, ये आपका हो गया नौ, है ना, और ये देखो दस, ये हो गया ग्यारह, और ये हो गया बारह, ठीक है। ये क्या है? ये वर्टिक्स नहीं है, ये एजेज है। एजेज मतलब इनके किनारे, वर्टिक्स मतलब कोने होते हैं, कोने, ठीक है। तो हिंदी मैंने सही लिखा है, हिंदी देखो मेरे को कंफ्यूजन कर सकता है। वर्टिक्स मतलब एजेज मतलब कोना होता है, हाँ सही है, वो जो मैंने लिखा वो शीर्ष सही है। ये ए का मतलब होता है क्या? किनारा, कोना होता है यार। हिंदी में था यार, हिंदी मेरे को नहीं समझ में आ रहा, हिंदी का इसका थोड़ा सा अलग मतलब होता है, बट ये किनारा है, ठीक है। एजेज मतलब किनारा होता है, हिंदी लिख देता हूँ। देखो हिंदी में थोड़ा सा कम समझ में आता है, इसीलिए मैं इसको हिंदी में नहीं लिखा, ठीक है। आ, ये वर्टेक्स मतलब क्या होगा? ट्वेल्व एजेज, एजेज मतलब किनारा, किनारा या कोना या शीर्ष आप कह सकते हो, कुछ भी अपने हिसाब से आप समझ लो, मैं बताना क्या चाहता हूँ, ठीक है। वर्ड में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे बताना, हिंदी इंग्लिश वाले में इसका ट्रांसलेट कर लेना यार, ठीक है। आगे देखिए ये हो गया क्या है? ट्वेल्व एजेज। अब मैं गिनाऊं इसमें, देखो मतलब समझो, शब्दों पे मत जाओ, शब्द थोड़ा हेरा फेरी हो रहे हैं, लेकिन मैं बताना क्या चाहता हूं वो समझो। कितने हैं? ट्वेल्व। क्या है? एजेज। वो क्या है? जैसे देखो एक ये साइड हो गया, ये एक, ये किनारे वाला ना एक, और इसके इधर देखो ये भी है एक, दो, है ना, है ना, दो, ये इधर देखो तीन, तीन, और इधर ये चार, किनारे किनारे की बात कर रहा हूँ जिसपे ये टिक रहा है, ठीक है, बीच वाली बात नहीं कर रहा हूँ। चार, जैसे मान लो इधर सामने का अगर ये पूरा आपको और कुछ ना दिखे तो ये एक वर्ग आकार दिख रहा है, जितना ये लंबा है उतना ही ये चौड़ा भी है, वर्गाकार दिख रहा है। इसके चार किनारे हैं, एक किनारा ये हो गया, एक ये हो गया, एक हो गया, एक हो गया, है ना, चार है ना, और चार इधर के हो गए, चार आपके इधर के भी हो गए, आठ हो गए, इधर के भी चार हो गए, हो गए, हाँ बारह हो गए। नहीं, क्यों? क्योंकि कुछ किनारे कॉमन हो जाते हैं। जैसे अगर आप देखो इधर का आप चार ले लिए ना, इधर का चार ले लिए तो ऊपर चार नहीं बनेगा, क्यों? क्योंकि आपने इधर का जब चार ले लिया था भैया बाबू, तो नीचे वाला तो आपने ले लिया ना, एक बार काउंट कर लिया इसमें आगे वाले में, ऊपर वाले में भी एक बार काउंट कर लिया, तो ऊपर साइड का जब आप लोगे तो ऊपर साइड का आपके चार नहीं बनेंगे, ठीक है, दो उसमें कम हो जाएँगे। कौन कौन? एक इधर का एक इधर का कम हो जाएगा, तो दो ही बचेगा। इस तरीके से बारह होते हैं, ठीक है। समझ में आ रहा है कि नहीं? नहीं समझ में आएगा बताना, इसको एक बार मैं फिर से बताऊँगा आपको। बात समझ में आ रही ना? इसमें तो ऐसे पर्टिकुलर आपको ढंग से दिख रहा है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं ना, इसमें बारह दिख रहा है ना आपको, ठीक है, समझ रहे हो कि नहीं? देखो ये पूरा का पूरा गया है, इधर से उधर निकला है, हाँ, कोई डाउट ना किसी को? ये दस ग्यारह कैसे यहाँ चलाया खींच के यार, अपने से भाग आया का ये? आ, चलो ठीक है, तो ये क्या था, काउंटिंग तो मैंने कर दिया था ना वैसे फिलहाल, ठीक है। कोई डाउट है किसी को तो मुझे बताना, नहीं ना? इसको एक बार मैं फिर से काउंट करा दूं क्या? एक बार फिर से काउंट कराऊं? रुको, आ चलो इधर साइड में देखते हैं बड़ा सा। नहीं डाउटफुल ना रहे बिल्कुल भी, ना आपको ना मुझे, डाउटफुल बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। आइए देखिए, दिख रहा है ना पूरा क्लियर? इसमें कुछ ज्यादा अच्छा दिख रहा है, साफ साफ दिख रहा है ना? आइए इसको काउंट करते हैं। क्या? ट्वेल्व वर्टेक्स, एक, समझना, ये आपका दो, हाँ, ये इधर तीन, ये इधर चार, ये इधर पांच, ये छह। देखो इधर वाला अलग नहीं होगा क्योंकि ये सीधा सीधा आया है, तो इसको एक एक गिनोगे इधर पूरा पूरा, छह और एक सात, ठीक है, डन। अब देखो सात हो गया, ये आपका आठ, ये आपका नौ, ठीक है। अभी तीन बचा है। तीन कौन है? जो अदृश्य है, जो भाग अदृश्य है आपको नहीं दिख रहा है, उसको इसलिए डाट से बनाया गया है। अदृश्य का मतलब ये, जैसे मान लीजिए मैंने आपके सामने ऐसे डिब्बा रख दिया तो इसमें का सारा भाग थोड़ी एक बार में आप देख सकते हो, नहीं देख सकते हो ना। अगर आप इसको देखने के लिए ऐसे भी तिरछा कर लो तब भी आपको सारे भाग नहीं दिखेंगे इसके। कैसे भी कर लो आप एक बार में सारे भाग नहीं देख सकते सारे तरफ से। क्यों? क्योंकि थ्री डी फेस है। थ्री डी फेस में कभी भी एक साइड से पूरा का पूरा उसको नहीं देखा जा सकता है, उसके कुछ भाग छिपेंगे, ठीक है।
तो ये आपके तो हो गए कितने, नौ हो गए। बाकी अदृश्य भाग में एक ये आपका होगा साइड वाला दस, एक उधर साइड वाला होगा ग्यारह और एक इधर साइड वाला होगा बारह। आया समझ में बारह कैसे होते हैं? ठीक है, अब बात करते हैं, ये तो हो गया वर्टिक्स, क्या हो गया वर्टिक्स, ट्वेल्व वर्टिक्स, ये तो था ना, ऐसा कुछ था ना, ये क्या था, इसको क्या बोलते हैं, वर्टिक्स ही तो बोलते हैं ना। वो देखो उधर लिखा है ना, कहाँ गया, वर्टिसेस, ये वर्टिक्स होता है जहां तक मुझे पता है। ठीक है, हो गया, आगे बढ़े। अब इसमें क्या चीज देखना है, अब आपको देखना है वो देखो इन शब्दों की अभी हिंदी आप लोग ट्रांसलेट कर लेना, चलो पहले मतलब समझो। एजेज, एजेज देखने हैं, कितने हैं, एट है। एट एजेज कैसे हैं, आप देखो यहाँ पे समझो, देखो एक, समझते चलना, ठीक है, एक, ये दो, जहां पर एक से अधिक लाइनें आके मिली, ठीक है, एक से अधिक साइड जाके मिली, ये तीन, ये चार, ये पांच, ये छह, ये सात और ये आठ। ठीक है, जहां पर एक से अधिक लाइनें जाके मिली है, आप कहोगे हे यूं तो मिल रही है, मिल नहीं रही वहां, वहां तुमको लग रहा है वहां मिल रही, वहां मिल नहीं रही, समझ में आया? तो इसको मैं बता दूं आठ कैसे है, देखो यहाँ पे समझो, इसमें रियलिटी में समझो, किताब उताब में मत समझो, इसमें समझो भैया बाबू, इसमें, इसमें आठ कैसे होगा, देखो एक ये, हम्म, एक ये, एक ये दो, है ना, एक ये तीन और एक ये चार। जहां जहां इसका जोड़ा है, कोना, जैसे कहते हैं ना कोना चुभ जाता है, इसे चुभ रहा है ना, तो चुभेगा कहाँ, आठों जगह चुभेगा, ये इधर वाला, इधर वाला, ये, ये ऊपर वाला, इधर वाला और इधर वाला, है ना, ये चार इधर हो गया, और चार नीचे साइड भी होता है, होता है कि नहीं भाई साहब? अगर कोई चीज इसको जमीन पे रखोगे तो इसमें चारे पावा तो होगा, चार पाई आप देखे हो ना, चार पाई में चार पावा होता है नीचे, तखत देखे हो, बेड देखे हो, चार पावा होता है ना। कुछ बेड होते हैं उनमें, पहले के जमाने में हम लोग के यहाँ खटिया हुआ करती थी, उसमें देखो जहाँ पावा होता है, पावा नीचे जमीन में टच करता है, ऊपर ऊपर भी इतना इतना निकला रहता है, तो अगर खटिया को उलट दो तो क्या होगा, वो पावे फिर नीचे से हो जाएंगे ना, पावा ऊपर का उठ जाएगा ना उसका, पाया पावा या जो भी पैर उसका जो भी तुम मानो है, आठ हो जाते हैं ना, वैसे आठ ये भी है। अगर इसको ऐसे रखेंगे तो ये चारों जमीन पे टच होगा, ऐसे रखेंगे तो ये चारों जमीन पे टच होगा, तो वही क्या है, एजेज है। समझ में आया? कोई डाउट ना किसी को? चलिए इसको फटाफट लिख लीजिए, नोट कर लीजिए, अगर कोई डाउट है तो मुझे बताइए, बताइए कोई डाउट है तो बताइए। इनकी हिंदी जो है, रुको मैं बताता हूँ।
चलो ठीक है, बढ़िया, ये चीज सभी को समझ में आ गया, ओके डन। रुक जाओ भाई, क्या कहते हैं इसे, वर्टिसेस ना, इसके हिंदी में थोड़ा सा कंफ्यूजन है। वर्टिसेस ऑफ cube, वर्टिसेस मतलब होता है शीर्ष, ठीक है, शीर्ष, और ये इसको बोलते हैं एक को कोर, क्या बोलते हैं, वर्टिसेस को शीर्ष बोलते हैं, जो आठ होता है, क्या बोलते हैं, शीर्ष। ये क्या है भैया बाबू, ये शीर्ष है, ठीक है, और इसे बोलते हैं कोर। ट्वेल्व क्या है ये, ये कोर है, कोर। जैसे कहते हैं नहीं कोरी पे न जाना, हाँ, छत वत है घर का, जिनके लोग रेलिंग नहीं बनी है, कहते हैं कोरी पे न जाना, उलट जाओगे। बात समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, मेरी बात समझ पा रहे हो? जैसे मैं ये चढ़ रहा, इस पे चल रहा हूँ तखत पे, हम्म, तखत पे मैं चल रहा हूँ, नीचे जहां पे मैं पढ़ा रहा हूँ ये बोर्ड ऊपर लगा है, अब अगर मैं इसके कोरी पे गया तो मैं नीचे लुढ़क जाऊंगा। समझ में आया ना? देसी भाषा में आप लोग समझ पा रहे होंगे। तो ये जो वर्टिसेस मतलब होता है, इसका मतलब होता है शीर्ष, और एजेज मतलब होता है कोर। तो मैंने आपको शीर्ष बता दिया, कोर बता दिया, और इसका फलक बता दिया, यानी फेस बता दिया। यही इनकी पूरी कहानी थी, इनकी पहचान थी। बात समझ में आई ना? ये एग्जाम में आ सकता है, किसी भी एग्जाम में आ सकता है, कंपटीशन के कोनो परीक्षा में, आपके यूपीएससी के ctet में आ सकता है कि what is the number of edges in a cube. छोटी बात नहीं है, कितना भी पढ़ाई लिखाई कर लो, डिग्री ले लो, ये बहुत अच्छी चीज है। ऐसे आ जाएगा तो गड़बड़ा जाएंगे अच्छे से अच्छे लोग, कंफ्यूजन में चले जाएंगे। वैसे जैसे अभी यहाँ हो रहा था कि ओ एजेज कौन है, वर्टिसेस कौन सा है, फेसेस कौन से हैं, फिर वो आठ हैं कि बारह हैं कि चार हैं कि छह हैं, अच्छे अच्छे गड़बड़ हो जाते हैं, ठीक है। तो ये चीज यहाँ पर आपको बिल्कुल बेधड़क समझ के चलना है, समझ गए ना, ठीक है। तो भाई साहब ये साइड वाले जो हैं ये क्या है, ये क्या है, शीर्ष है, क्या है, शीर्ष है हिंदी में, और इन्हें वर्टिसेस बोलते हैं इंग्लिश में। ये जो संख्या जिनकी आठ हुई थी, क्या थी उनकी, बारह थी ना। अरे यार मुझे खुद कंफ्यूज हो रहा है इसमें, कहा ट्वेल्व, ये कोर है यार, ये शीर्ष नहीं, ये कोर है, सॉरी, ये क्या है, कोर है। देखो मुझे खुद कंफ्यूजन हो रहा है, काफी दिन बाद पढ़ा रहा है ना इसलिए। इंग्लिश तो मुझे क्लियर है इसमें, बट ये हिंदी वाले शब्द, क्योंकि देखिए हिंदी मुझे आती, इंग्लिश मुझे नहीं आती है, लेकिन maths में कुछ ऐसे चैप्टर हैं जो मुझे हिंदी में नहीं आती, हिंदी में समझ में नहीं आता, वो कंफ्यूजन बनाता है, ठीक है। अब इसमें देखो जो संख्या आठ जिनकी हुई थी, हरे हरे लिखे गए हैं, क्या है ये, क्या है पता है, शीर्ष है। क्या है, शीर्ष। शीर्ष मतलब आप कहते हैं नहीं पेड़ के शीर्ष पर, शीर्ष मतलब चुरकी पर।
सुने हो कि नहीं? कहते ना पुलुई पर, हाँ, आम का पेड़ है उसके शीर्ष पर बैठा एक पंछी, शीर्ष मतलब एकदम चुरकी ऊपर। तो अगर ये ऐसे रख दिया जाए इसको तो इसका शीर्ष कौन होगा? ऊपर एकदम। आपको ये बीचों बीच वाला होगा, चूंकि ये नोखारदार तो है नहीं, फ्लैटदार है, तो इसके जो शीर्ष हैं चारों तरफ होंगे, चारों कोने पे होंगे। बात समझ में आया ना? जैसे देखिए हमारे प्रयागराज में कुंभ वगैरह लगता है, तो वहां पे जाइए तो नदी किनारे कुछ पंडा वंडा तखत वखत लेके बैठे रहते हैं झंडा लगा के। तो वो देखो जिनको तखत होता है ना, चारों कोने पर अगर झंडा लगाए हैं तो उनके क्या होते हैं, चारों शीर्ष पर उन्होंने फ्लैग लगा रखा है। देखे हो कि नहीं? हम्म, होता है ना कई जगह। घरों पे देखो लोग चारों तरफ लगा देते हैं, पंद्रह अगस्त वगैरह छब्बीस जनवरी में तिरंगे लगा देते हैं चारों कोने पे घर के, तो क्या होते हैं वो शीर्ष होते हैं। ठीक है, आया समझ में? आगे बढ़े। अब इसमें क्या करना है, इसमें कुछ नहीं करना, आपको समझना था, ये चीजें मैंने आपको समझा दिया। आगे कह रहा the length breadth and height are of the same measurement in a cube since the three D figure is a square that all side of the same length. इसका कोनो मतलब नहीं है, एक लाइन में जान लो कि जो ये cube होता है, इनकी जो फलक होते हैं, फेस होते हैं, उनकी लंबाई चौड़ाई ऊंचाई सब कुछ आपस में बराबर होती है। एक प्रकार से वो वर्ग के एक भाग होते हैं जो कि ले जाकर उस पर चिपका दिए जाते हैं। समझ में आया ना? बस सिंपल सी बात। आ, प्लेटोनिक ठोसों के गुण, ये क्या है भाई साहब? प्लेटोनिक ठोस क्या है? यहाँ पे देखो एक चीज और आ रहा है, क्या मैंने पूरा नहीं पढ़ा ना, यहाँ पे फिर से पढ़ो। कह रहा है it is known as a regular hexahedron. ये जो cube है ये रेगुलर हेक्साड्रोन के रूप में भी जाना जाता है, यानी cube को आप हेक्साड्रोन भी कह सकते हो। हेक्साड्रोन कौन से प्राणी का नाम है? हेक्साड्रोन एक ऐसा फिगर होता है जिसमें छह फेस होते हैं। ठीक है, ये मैंने इसलिए सब कुछ आपके लिए व्यवस्थित किया। हेक्साड्रोन क्या होता है? A hexahedron is a polydrone. देखो एक नया नाम और नाम दे दिया एक, हाँ? With six faces, a regular hexahedron has six square faces and hence it is also called a cube. मतलब ये दोनों एक थाली के चट्टे बट्टे हैं। जैसे नेता देखो चुनाव में है ना, एक दूसरे को गरियाते हैं जनता के सामने, और एक दूसरे के लड़की लड़का ब्याह में जाके अपना खूब दबाई खाते हैं, और लड़की लड़का का अपना ब्याह और रिश्ता कर देते हैं एक दूसरे के यहाँ, लेकिन जनता के सामने ऐसा भूंकते हैं एक दूसरे को, खा जाएंगे कट जाएंगे। एक के थाली के चट्टे बट्टे होते हैं ना, रियलिटी है कि नहीं? कितने कार्यकर्ता लोग आपस में मार काट कर लेते हैं, मर जाते हैं, एक दूसरे को मार डालते हैं, फलाने पार्टी के सपोर्टर हैं, इनको नहीं पता इनके जिस पार्टी के लिए तुम लड़ रहे हो दो दिन बाद तो छोड़ के उसी में चले जाएंगे, भैया फलाने में शामिल हो गए। तो ये सब ना करो, पढ़ाई लिखाई पे ध्यान दो, और सिस्टम जो है वो गड़बड़ पहले से, सिस्टम सुधारने की कोशिश करिए। सरकारें बदलने से कुछ नहीं होता है, बीच बीच में मैं बार बार कहता हूँ सिस्टम बदलना चाहिए, सिस्टम कोई नहीं बदलना चाहता है, उसके बारे में सोचता ही नहीं है ना। तो आप लोग पढ़े लिखेंगे तभी तो सिस्टम बदलेगा ना। देखो ये बात समझ में आई ना? हेक्साड्रोन मतलब होता है खटफलक, जिसमें छह चेहरे हों। और एक शब्द और भी आया था, वो क्या आया था? एक शब्द और आया था कि हेक्साड्रोन And is one of the five platonic solids. मतलब ये हेक्साड्रोन तो है, लेकिन ये फाइव प्लेटोनिक सॉलिड्स में से एक है। कौन? cube. मतलब ऐसे बताया जा रहा है कि जो फलाने हैं वो फलाने के बेटवा के पांचों भाई में से एक है, तो वो पांचों भाई कौन है फिर? कुछ समझ में आ रहा है कि नहीं? मतलब कह रहा है जो cube है ना, ये cube प्लेटोनिक सॉलिड्स में से एक है। प्लेटोनिक सॉलिड्स की संख्या पांच है, देखो यहाँ पे लिखा है ना, hexahedron and is one of the five platonic solids. ये हिंदी में ही बता रहा हूँ, इंग्लिश नहीं बता रहा हूँ, ये प्लेटोनिक सॉलिड्स ही बोलेंगे इसको, ठीक है, हिंदी में भी इसको यही बोलेंगे। तो ये प्लेटोनिक सॉलिड्स क्या है? पांच। यहाँ पे देखो, यहाँ पे ये पांच प्लेटोनिक सॉलिड्स यही है। ये प्लेटोनिक नाम कहाँ से पड़ा? एक प्लेटो वैज्ञानिक थे, आपने विज्ञान वगैरह में इनका नाम सुना होगा, इन्होंने कुछ इसमें टीम टाम किया था, तो इनके नाम पे ही ये जो है इनके पांच नाम रखे गए हैं जिनका उन्होंने कंपेयर किया था। प्लेटो ने चतुष्फलक को अग्नि से, घन फलक को पृथ्वी से, और विसंत फलक को जल से, अष्ट फलक को वायु से तथा द्वादश फलक को ब्रह्मांड से जोड़ा था। और उन्होंने कहा था कि ये जो maths है, ये जो दुनिया है, वो पूरा ganit है, समझ रहे हो कि नहीं? ये इसलिए उन्होंने पांच फिगर दिए थे math के, उसी में से cube भी क्या है, एक है। इसकी तुलना प्लेटो ने पृथ्वी से किया था कि जो मेरी पृथ्वी है वो cube के आकार की है, उसी में सब कुछ समाया हुआ है। देखो ये थ्योरी वाली क्लास है, जब आप न्यूमेरिकल वाली क्लास देखोगे तो इसके आपको वॉल्यूम निकालना सिखाए जाएंगे, इसके सरफेस वगैरह और इसके पैरा क्या बोलते हैं उसे, पेरीमीटर वगैरह, ये सब चीजें इसमें होंगी। जो जो चीजें इसमें पॉसिबल है सब कुछ करेंगे, लेकिन अभी ये सिर्फ थ्योरी वाली क्लास है, तो इसमें नींद भी लगेगी काफी लोगों को जिनको मजा नहीं आएगा, है ना। बात समझ में आया ना? The shape consist of six square faces, eight vertices and twelve edges. The length, breadth, ये सब तो हो चुका, कहानी खत्म। अब आगे बढ़ते हैं। हाँ, ये प्लेटोनिक ठोस क्या होता है पता है ना? प्लेटोनिक ठोस का पांचों चित्र तो मैंने आपको दिखा दिया, लेकिन ये होता क्या है यहाँ पे देखो, प्लेटोनिक ठोसों के अपने विशिष्ट गुण होते हैं जो उन्हें बाकी से अलग बनाते हैं। जान रहे हो क्या क्या गुण होते हैं इनके? पहले इनको मतलब समझ लो। इधर साइड में देखो लिखा है, सब पढ़ सकते हो आप इनको, ठीक है। ये पांच होते हैं, एक चतुष्फल चतुर्पार्श्वीय, एक घन क्षेत्र, एक अष्टफलक, एक द्वादश फलक, एक विशांति फलक। अभी मैं इसमें नहीं एंट्री करूंगा, अगर मैं इसमें करूंगा तो मेरा रास्ता चेंज हो जाएगा। मेरा मेन टॉपिक आज है cube, ये cube से हटके हैं, ठीक है, लेकिन उससे संबंधित शब्द थे इसलिए मैंने इसमें दिखा दिया। तो आप इसको पढ़ लेना, समझ लेना कि ये जो है प्लेटोनिक क्या होते हैं, ये हेक्साड्रोन क्या होते हैं, उनके बारे में छोटी छोटी बातें बता दिया। वो एक खुद में एक टॉपिक है। मैं आपको हेक्साड्रोन पढ़ाऊंगा तो एक अलग से पढ़ाऊंगा, प्लेटोनिक पढ़ाऊंगा तो एक अलग से पढ़ाऊंगा, वो एक अलग टॉपिक का है, ठीक है। तो यहां से आप कुछ मतलब की चीजें समझ लीजिए। प्लेटोनिक ठोस के अपने एक गुण होते हैं, वो अद्वितीय होते हैं। जैसे सूरज, सूरज का एक गुण है कि वो हर दिन निकलता है, ठंडी गर्मी बरसात, चाहे आदमी धूप सेके चाहे धूप से भागे, लेकिन निकलता हर दिन है, उसका ये अद्वितीय गुण है, है ना। और पूरे ब्रह्मांड में जहां तक मुझे पता है एक ही इतना बड़ा तारा है जो इतना ज्यादा तेज चमकता है, इतना ज्यादा धरती से नजदीक है, क्योंकि सूरज भी तो एक तारा ही है ना, जानते हो कि नहीं।
इनके गुण होते हैं कि सभी फलक नियमित और समरूप हैं। प्लेटोनिक आकृतियां उत्तम बहुफलक है। प्लेटोनिक ठोस के फलक अपने किनारों को छोड़कर कहीं भी प्रतिच्छेद नहीं करती हैं, मतलब किनारों को छोड़कर के बीच में कहीं झालमाल नहीं करती हैं। और प्रत्येक शीर्ष पर समान संख्या में फलक मिलते हैं। प्लेटोनिक ठोसों में बहुकोणीय फलक होते हैं जो आकार, ऊंचाई और किनारों में समान होते हैं। और आगे क्या होता है, प्लेटोनिक ठोस त्रिआयामी, उत्तल और नियमित ठोस होते हैं। समझ पा रहे हो नहीं? जैसे देखिए ये क्या है, ये एक प्लेटोनिक ठोस का एग्जाम्पल है, ठीक है, cube है लेकिन प्लेटोनिक ठोस का ही परिवार का हिस्सा है। इसकी एक विशेषता है, क्या विशेषता है कि इनके जो ये कोने हैं वो एक दूसरे को यहीं लाके कोना पर ही मिलाते हैं, कहीं बीच उच में नहीं मिला देते, नहीं तो ऐसे ऐसे तिरछा मिर्छा मिला देते जिसमें कुछ सामान नहीं भर सकते हो, है ना। होते बहुत सारे डिब्बे आप देखे होंगे, खाने खाने का कोई प्रोडक्ट आप मंगाते हो अंदर में ऐसे गत्ते डाल देते हैं चारों तरफ से ना, तो वो कहीं भी एक दूसरे को काटते हैं, फिर वो नहीं बन पाता, प्लेटोनिक ठोस नहीं बनते हो। दूसरा, इनके सभी कोण नब्बे नब्बे का होता है। जैसे अगर इसको मैं सीधा खींचूं, इसको इधर सीधा खींचूं, यहाँ पे देखो नब्बे नब्बे नब्बे, मतलब ये भी कह सकते हैं कि इनके जो एंगल होते हैं सब आपस में समान होते हैं और इनके साइड भी आपस में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं और समरूप भी होते हैं। तो ये चलते हैं अपने उस टॉपिक पे, main cube definition in maths. मुझे लगता है कि डेफिनेशन तो मैं पीछे ही कर दिया था इसका, है ना। रियल लाइफ में इसके जो एग्जाम्पल हैं cube के, मैंने पहली बात एक डिब्बा आपको दिखा दिया, दूसरा प्लेइंग डाइस, ठीक है, देख रहे हो ना यहाँ पे, खेले हो नहीं ये चीज, और आइस क्यूब्स, रूबिका क्यूब्स इत्यादि। ये रूबिका का cube, ये क्या होता है भाई, रूबिक्स cube, आप सभी को मालूम होगा, है ना। अब बात करते हैं डिब्बे के गुण क्या है, जो अभी आपको दिखाया था, घन के गुण, प्रॉपर्टी ऑफ cube, क्या होता है इनके गुण। एक विशेष प्रकार का वर्गाकार प्रिज्म माना जाता है इसे, क्यों? क्योंकि ये वर्ग को ही चिपका चिपका के बनाया गया है, ऐसा दिखता है, है ना। इनकी जो विशेषता है वो देख लो, घन में बारह किनारे होते हैं, छह फलक होते हैं, आठ शीर्ष होते हैं। ये मैं अभी तुम्हें दिखा चुका हूं, पकड़ पकड़ के गिन गिन के दिखा चुका हूं। एक घन के सभी फलक वर्ग के आकार के होते हैं, इसलिए इनकी लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई समान होती है। बात समझ रहे हो? इनके जो सभी फलक हैं वो वर्ग के आकार के होते हैं। मैंने अभी आपको दिखाया ना, ये डिब्बा ये ही है घन, इसका आप सामने वाला चीज देखो बराबर है कि नहीं, इसकी जितनी ऊंचाई है उतना ही इसकी चौड़ाई भी है, है ना। इधर से कर लो इधर भी उतना ही मिलेगा आपको, ज्यादा कम नहीं मिलेगा। इधर से कर लो उतना ही मिलेगा। चारों तरफ क्या होगा, बराबर होगा, एक समान होगा। लेकिन सब में ऐसा नहीं होता है कि एक समान हो, सब में ऐसा नहीं होता। अरे बाबा रुको बताता हूं मैं तुम्हें। देखो अ, जैसे आ, मैं एक और लेके आऊं, रुको लेके आता हूं, बस थोड़ा सा रुको भैया लाता हूँ, निकल जाओ। अच्छा चलना उधर क्लास में चलना, दिखा के लाता हूँ तुझे। आओ देखो इधर देखो, ये वैसा नहीं है, ये क्या है?
इधर आप देखो जितना ये लंबा है उतना ये ऊंचा नहीं है, है ना। इधर साइड में देखो बिल्कुल छोटू सा हो गया। तो ये क्या है, ये cube का एग्जाम्पल नहीं है, ये क्यूबाइड का एग्जाम्पल है। बात समझ में आया ना। ये लंबा ज्यादा है, चौड़ा कम है। ये किसी तरफ से भी देखो आप बराबर नहीं दिखेगा आपको किसी साइड से। समझ में आया ना। ये क्या है, क्यूबाइड का एग्जाम्पल है। This is not a cube, ठीक है। हम्म, चलो तो आ, किसी भी दो फलकों के या सतहों के बीच का कोण 90 होता है। अभी मैंने आपको दिखाई दिया, जैसे अगर उसका सामने वाला जो फ्रंट है वो एक वर्ग है, वर्ग का आप जानते हो प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे का होता है, सिंपल सी बात है। आगे कह रहा है घन में विपरीत तल या फलक एक दूसरे के समांतर होते हैं। विपरीत जो है तल या फलक एक दूसरे के समांतर होते हैं। समांतर मतलब समानांतर, वो कभी एक दूसरे को काटते नहीं, पैरेलल होते हैं। जैसे देखिए इसका एक चेहरा, कोई वर्ग, वर्गाकार कोई चीज है, आइटम है, तो उसका एक जो चेहरा है, जो फेस है, जैसे देखो ये वाला इधर वाला जो फेस है ना, इधर वाले फेस को कभी भी वो टच नहीं करेगा किसी भी तरीके से, काटेगा नहीं, उसके समानांतर है, बिल्कुल पैरेलल है। अगर इसको बढ़ाया जाए, इधर वाले फेस पे दीवार उठाएं ऐसे और इधर वाले पर भी उठाएं, तो कभी एक दूसरे में टच नहीं करेंगे, वो अपने रास्ते जाएगा, वो अपने रास्ते जाएगा। बात समझ रहे हो ना? समझने वाली चीजें हैं, अगर समझो तो एक एक टॉपिक में एक एक दो दो घंटे समझो, ना समझो तो कुछ है ही नहीं, ठीक है। आगे एक घन का प्रत्येक फलक अन्य चार फलकों से मिलता है। एक घन में प्रत्येक शीर्ष तीन फलकों और तीन किनारों से मिलते हैं। ये फलक, किनारा, सारा खचा पचा मैं आपको बता चुका हूं। अगर आप बैठ के एक डिब्बा लेके कंपेयर करोगे, मेरी बातों को सुनोगे, समझोगे, तो आपको सब समझ में आ जाएगा। सभी के घर में ऐसे डिब्बा बक्सा होगा, कोई ना कोई वस्तु होगी इस तरीके की, तो उनको लेकर के आप एक दिन ट्राई करना है। क्यूबनेट क्या होता है? क्यूबनेट इसी को समझने के लिए होता है। अगर कहो तो मैं डिब्बा खोल के दिखाऊं आपको, लेकिन मैं अगर डिब्बा फाड़ डालूंगा तो मुझे रखना इसके लिए मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। तो इसलिए मैं डिब्बे को फाड़ूंगा नहीं, काफी दिन से मैं रखा हूं, दो तीन साल से। आपको दिखाता हूं जब भी मैं cube वाली क्लास पढ़ाता हूं ना। इसका मतलब समझो, इसका मतलब ये है, आप एक डिब्बा ले लो। अब देखो ऑनलाइन पार्सल वगैरह मंगाते हैं आप, कुछ भी कोरियर आता होगा तो आप लोग डिब्बा उब्बा बहुत सारे रखे होंगे ऐसे। कहो तो मैं खोल के भी दिखा दूं आपको। हम्म, अगर मैं पहले से लिख रखा होता तो बहुत बढ़िया होता, है ना। वैसे आप समझ चुके हो फिलहाल, मुझे लगता है। नहीं समझो तो मुझे बताना, मैं डिब्बा को ओपन करके आपको दिखाऊंगा। एक मैंने वर्ग आकार का डिब्बा ले लिया, इन्होंने क्या किया, इसको ऊपर से ऐसे साइड से एक जगह फाड़ लिया, फाड़ के उसको फैला दिया। मतलब जैसे देखो आप अगर कबाड़ वबाड़ आप कभी बेचे हो गत्ता वत्ता, तो जो कबाड़ी लोग आते हैं गत्ता ले जाने, वो कभी भी गत्ते को चीड़ फाड़ के नहीं ले जाते, वो उसका कोना कोना खोलते हैं जहां जहां कांटी लगा रहता है, खोल करके उसको फ्लैट कर लेते हैं बिल्कुल किताब जैसे, तो फिर लेके जाते हैं, क्योंकि उसको चूनी चूनी करके नहीं बेचते हैं, वो गत्ता वैसे बिकता है। बात समझ रहे हो ना? अगर आपको ये चीज अभी नहीं समझ में आई तो बताना मुझे। इसी को ये ओपन करके दिखाया, साइड है, ये साइड है, ये टॉप है, ये फ्रंट है, ये बैक है।
मुझे कमेंट करना या आपको नंबर दिया गया, आप स्पेशली एप्लीकेशन वाली क्लास में ज्वाइन है तो आपके पास ये नंबर होगा 9455 से। इस पर आप मुझे इसका स्क्रीनशॉट भेजना या बताना कि मुझे ये चीज़ ओपन करके दिखाया जाए तो मैं आपको दिखा दूँगा, ठीक है? नहीं आया जिनको बस, बाकी लगभग सबको आ गया, मुझे पता है। जो बच्चे यूट्यूब में अगर इसे डेमो देख रहे हैं तो अभी वर्तमान में एक न्यू बैच आया है, या फिर आपका कोर्स अगर एक्सपायर होने वाला है तो आप रिन्यू कर सकते हैं। स्पेशली ये न्यू बैच है ओनली थ्री डबल नाइन में, ठीक है? वन दिसंबर 2024 से एप्लीकेशन में आ रहा है, जिसका नाम है एनसीईआरटी 2024 बैच। लेकिन इसकी खासियत है, इसमें कक्षा एक से दस तक का पूरा एनसीईआरटी रहेगा। जो आप देख रहे हो, हो सकता है इस बैच में आपको टॉपिक टॉपिक मिला हो, कंपटीशन वाली maths का बेसिक मिला हो, है ना? इसमें वन ईयर का फीस केवल सेवन हंड्रेड, मतलब चार सौ रुपये तीन महीने के लिए, एक साल का केवल सात सौ रुपये। अभी ऑफर है, एक दिसंबर के पहले ज्वाइन कर लें अगर आप इसे पहले देख पा रहे हैं, और बाद में देख रहे हो तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है? इच्छुक है तो ये नंबर भी दिया गया, स्क्रीनशॉट ले लेना या नोट कर लेना वीडियो रोक के। हाँ, अब बात आती है इनके घन के सूत्र, इनके फार्मूले क्या है, उन चीजों को समझते हैं। सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे फार्मूला देख लीजिए, बाकी चीजें मैं आज नहीं कराने वाला कुछ भी ज्यादा। कह रहा है घन सूत्र हमें घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल, विकर्ण और आयतन ज्ञात करने में मदद करते हैं। यहाँ सभी सूत्रों की सूची दी गई है। घन का पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल फोर ए स्क्वायर, पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल मतलब जानते हो जिसे बोलते हैं L S A. L S A मतलब जानते हो क्या होता है? अ, इसको मैं कहीं पूरा इसका विस्तार में डिटेल लिख के रखा था। एल एस ए और T S A, total surface area और, अ, और भी कुछ इसको बोलते हैं शॉर्टकट में, रुको मैं तुम्हें बता रहा हूँ। एल एस ए और इसको बोलते हैं जो है लेटरल सरफेस एरिया, है ना। एल एस ए मतलब लेटरल सरफेस एरिया और टी एस ए मतलब टोटल सरफेस एरिया। तो अगर हम पार्श्व पृष्ठीय क्षेत्रफल बोलें तो इसका सूत्र होता है घन का फोर ए स्क्वायर, और अगर हम बोलें कि कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल T S A total surface area तो सिक्स ए स्क्वायर होता है। आयतन का फार्मूला होता है क्या? ए का cube, ए का cube होता है या फिर रूट तीन अपान डी का cube, सॉरी रूट तीन इंटू डी का cube अपान नाइन। घन के विकर्ण का सूत्र होता है ए रूट टू और घन के मुख्य विकर्ण का जो सूत्र होता है वो होता है ए रूट तीन। ये सभी फार्मूले हैं, ये कैसे आते हैं, कहाँ से आते हैं, इसके बारे में मैं एक नई क्लास में आपको बताऊंगा। आप सिर्फ आज फार्मूला जान लीजिए बस कि टोटल सरफेस एरिया होता क्या है, कैसे समझते हैं, इनके बारे में बताऊंगा। देखिए अभी चार टॉपिक बचे हैं, इस चार टॉपिक में कम से कम बीस वीडियो बनेंगे, उससे कम नहीं बनेंगे, नहीं और ज़्यादा बन सकते हैं।
ठीक है भैया, ये वही फार्मूले यहाँ इंग्लिश में लिखे गए हैं विद फिगर, इन्हें भी आप कंसीडर कर सकते हो, समझ सकते हो। और मैं इनको थोड़ा सा रंगीन कर देता हूँ जिससे आपको थोड़ा ज़्यादा क्लियर दिखाई पड़ेंगे। दिख रहा है? ठीक है, वही चीज़ें हैं, कुछ नया नहीं है। तो घन का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है? देखो यहाँ पे लिखा गया है, किसी घन के पृष्ठीय क्षेत्रफल दो प्रकार के होते हैं। जो अभी L S A T S A का आपने सूत्र देखा उसी की परिभाषा है। किसी घन का पार्श्व क्षेत्र घन के सभी पार्श्व फलकों के क्षेत्रफलों का योग होता है। इसमें चार पार्श्व फलक होते हैं, चार चेहरे। कैसे? टोटल छह चेहरे होते हैं, तो छुप कौन कौन से जाते हैं? समझ में आ रहा है तो बताओ मुझे। आगे क्या कहता है, इसलिए घन के सभी चार पार्श्व फलकों के क्षेत्रफलों का योग उसका पार्श्व क्षेत्र होता है। देखो इसका मतलब ये होता है, आ, क्या बोलते हैं उसे, फलक मतलब चेहरा। जैसे चार वर्ग, आप जानते हो ना वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा का स्क्वायर, यानी ए का स्क्वायर। तो इनका कहने का ये मतलब इसमें चार वर्ग शामिल होते हैं, ठीक है, चार स्क्वायर शामिल होते हैं। तो चार बार अगर ये स्क्वायर जोड़ोगे तो फोर ए स्क्वायर आएगा। इसलिए क्या होता है, जो इनका क्षेत्रफल होता है लिटरल सरफेस एरिया, वो हो जाता है फोर ए स्क्वायर। ठीक है, ये आता कैसे है इसको मैं एक्सप्लेन कर दूंगा आपको नेक्स्ट वीडियो में, कैसे आता है ओपन करके मैं आपको दिखा दूंगा बढ़िया से। अभी आज केवल मतलब समझ लो बस, ठीक है। कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, टीएसए, टोटल सरफेस एरिया। घन का कुल पृष्ठीय क्षेत्रफल का देखो यहाँ पे पूरा परिभाषा लिखा गया है। इसका मतलब यह होता है कि छह बार इनके चेहरे, मतलब छह फेस का क्या होता है, एरिया निकालते हैं। तो एक फेस मतलब एक वर्ग, तो छह फेस मतलब छह वर्ग, तो छह बार क्षेत्रफल निकालोगे तो क्या होगा, वर्ग का क्षेत्रफल बराबर भुजा का स्क्वायर, तो छह बार निकालोगे तो छह स्क्वायर हो जाएगा बस। ठीक है, लेटरल सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया ये यहाँ पे लिखा गया, आप इनको देख लीजिए फटाफट। फार्मूला नोट कर लीजिए, फार्मूले कैसे आते हैं इनको मैं निगमन कराऊंगा एक नई क्लास में। आयतन क्या होता है, आयतन बराबर भुजा का cube, विकर्ण के आधार पर ये वाला होता है। घन का विकर्ण क्या होता है ये भी देख लीजिए आप। विकर्ण आप जानते हो ना, नहीं जानते हो? सब जानते हो। जैसे आयत का विकर्ण होता है वैसे घन का भी विकर्ण होता है, जानते हो नहीं? जैसे आयत का विकर्ण होता है, ये आ, <laughs> आयत है, इसका विकर्ण ऐसे होता नहीं, वर्टिक्स ये ऐसे, वर्टिक्स नहीं, इसको डायगोनल बोलते हैं, है ना। तो बस ये टॉपिक था इसमें जो आपको दिख रहा है ऊपर, यही चारों टॉपिक बचे थे आपके एप्लीकेशन वाली क्लास में। इसमें से मैंने एक का आधा कर दिया है, अभी cube का एक आध क्लास और भी होगा, उसके बाद क्यूबाइड। अभी cube के फार्मूले समझा करके अच्छे से एक्सप्लेन करके उनके फार्मूले पर आपको न्यूमेरिकल कराने हैं।
है ना? आ, कोई डाउट है तो बताइए। देखो यार, जो लोग live class live class live class झोरते रहते हैं उनके लिए एक सुझाव है, live class में मैं पढ़ा नहीं पाता हूँ। क्यों? क्योंकि तुम्हारा कुछ ना कुछ बात आती है, कमेंट आता है, और मेरे मन में भी एक चलता है देखो कौन क्या कह रहा है। फिर ये दिमाग में इतना बेहतर नहीं आता है जितना इसमें आता है। अगर क्लासें रिकॉर्ड होती हैं तो मुझे कोई टेंशन नहीं, हाँ आवाज़ वगैरह आ रही है, हमें दिखाई पड़ रहा, सुनाई पड़ रहा है, ठीक है, बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं उसमें बफरिंग कर रहा है, आवाज़ नहीं आ रही, कोनो झूठो आके कह रहा है अरे आवाज़ सही नहीं आ रही, इंटरनेट नहीं चल रहा है, मतलब कुछ ना कुछ लोचा होता रहता है, तो पढ़ाई नहीं हो पाती। मुझे एक अंतर बता देना कि लाइव में ऐसा क्या आपको मिलता है जो वीडियो में नहीं मिलता है। मैं पूरा सारा कोर्स फ्री कर दूंगा अगर तुम्हें कोई अंतर एक ढंग का मिल गया तो। हम्म? एक ही अंतर आता है कि हम लाइव में डाउट पूछ लेंगे। मेरे सवाल का पहले मेरा डाउट का क्लियर करो। लाइव में अगर डाउट पूछ लोगे, अगर मेरे भाई अगर क्लास में केवल सौ बच्चे हैं, अगर सौ बच्चे में से अगर दस बच्चे भी डाउट पूछ रहे हैं और क्लास चालीस मिनट की हो रही तो हम पढ़ाएंगे कब? डाउट ही बताएंगे ना। ऐसा तो नहीं कि एक ही लोग का डाउट बताया सब लोग समझ गए। ये तो ऐसे गधा बच्चे हैं कि अगर एक के प्रकार का सवाल हुआ एक थोड़े बताया तो अगला कहेगा हमारा बताओ, हमारा तो अलग है, समझ रहे हो ना? तो इसलिए डाउट के लिए मैं अपना पर्सनली नंबर देता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं आपको डाउट नहीं बताता हूँ। ये मेरा नंबर पर्सनली है जिसमें लास्ट में थर्टी सेवन है, आप डायरेक्ट हमें डाउट भेजिए, हम आपके डाउट क्लियर करते हैं। लेकिन डाउट आप तभी पूछोगे जब आप पढ़ोगे, पढ़ोगे नहीं डाउट कैसे पूछोगे? सही बात है कि नहीं? तो जो भी आपके विचार हैं कमेंट करके मुझे बताना। बहुत बहुत धन्यवाद। अगली क्लास में फिर से आना सभी। और अगर आप इसे यूट्यूब में देख रहे थे डेमो के पर्पज से, तो आप इसे लाइक शेयर करके खूब दबा के एक दूसरे को भेजो, शेयर करो, जिससे कि लोग सीख पाएं, बढ़ पाएं, आगे बढ़ पाएं। ये एक पूरा कंप्लीट टॉपिक था जिसका नाम था क्या? cube. ठीक है, तो बहुत बहुत धन्यवाद।